वेलकम दूदा वैस्ट्वी पार्ट साला में आपका स्वागत है तो आज में हम आपके सामने लेकर क्या हैं यूनिट का कनवर्जन कैसे करते हैं जैसे कि आर आर भी आप एक्जाम देने जा रहा हैं आर आर भी एंटी पीसी का या गुरूप डी का उसमें फिजिक्स एक में इन पोर्षण आ रहा है तो फिजिक्स से समंदित यते हैं अगर आप मालो अकैडमिक में पढ़ाई कर रहा है यानि की नाइंथ में हैं और टेंथ में उसमें सबसे जो में इंपॉर्टन पार्ट होता है यूनिट का कनवर्जन का फिजिक्स में हम सवाल लगाना तो सीख ल लेगा वह सिस्टेम बताने जा रहा हूं एक लाइन में अगर आपने इसको अच्छे से सीख लिया तो यूनिट का कनवर्जन आपको कभी भी दिक्कत नहीं करेगा तो चलिए फिर देखते हैं उससे पहले अगर आप हमारे आफ्लाइन से जोड़ना चाहते हैं तो डिस्क् आफ़ा छोटा चोटा अगर आ रहा है तो मेरी आवाज को सुनिए और उससे समझने की कोशिस किजिए और इसी तरीके से मीटर के चलेगी ठीक है तो आपको करना क्या है अगर हम किलो ग्राम को इधर की ओर कहीं भी ले जा रहा है किलो ग्राम एक और आएगा यहाँ पर ग्राम एक और आएगा यहाँ पर ग्राम एड कर लीजिएगा ठीक इसी तरीके से यहाँ पर क्या जाएगा तो यहाँ पर मीटर और आड कर तो अगर मान लो आपको इधर से इधर जाना है तो आप multiply कर दीजिए इधर से इधर आना है तो आप गुणा कर दीजिए अब किसका गुणा करना है किसका multiply करना है यह मैं आपको पताता हूँ जैसे कि आपको पता है कि 1000 किलो मीटर अगर होता है 1000 km कह रहे है, 1000 m अगर होता है तो उसको हम क्या लिखते है 1 km, ये तो आपको पता है न बाई, सिंपल से चीज है, अगर हम 1000 m चल देते हैं तो कहते हैं नहीं, कि हमें 1 km पहुंच गए हमें 1 km गाड़ी चला लिए तो वही चीज है, कि 1000 m है, तो उसको 1 km बोलते हैं अब ये हुआ कैसे, देखिए अब हम देखते क्या है, कि 1000 m को अगर यहीं कोश्चन होता कि 1000 m को चेंज करो किसमें, किलो मीटर में तो अब हम अपने सीरीज पर आते देखिए, ये 1 kg है, ये 1 km है, किलो मीटर है किलो मीटर को किसमें बदलना है, सारी, मीटर को किसमें बदलना है किलो मीटर में, तो जड़ा देखिए यानि कि हमको यहां से खाना है, यहां से यहां आना है एक प्लेस, दो प्लेस, उचल कर गया है तो एक प्लेस, दो प्लेस और खुद का एक प्लेस, यानि कि तीन प्लेस हो गए, तो तीन प्लेस हो गए, तो तीन प्लेस का इधर से इधर आ रहा है, अब देखिए यह एरो बना, यह एरो बता रहा है कि अगर इधर से इधर आएंगे, तो हम भाग करेंगे, और अगर इधर है हो गया ना कीडिया गया एक किलो मेटर एक हजार मीटर पर कितने होते हैं एक किलो मेटर समझङ लए दूसरा कॉश्चन के इसको उठाते हैं खिल सका मान लोहां कि आपको दे दिया गया का बीस अदेसी के मिटर और इसको चेंज 10 का 10 हो जाएगा तो कितना आजायगा 2 मीटर समझ में आगई बात ठीक है ना चलीं लेक्ट देखते हैं अगर आपको दे दिया जाता हैक्टो मीटर दे गिया गया 5 हैक्टो मीटर को चेंज करो ант चैंज करो सेंटिमीटर में किस मादलो सेंटिमेटर में, तो देखिए 5 हेक्टो मीटर, अब जरा हेक्टो मीटर के हम देखेंगे 1, 2, 3, 4, खुद का 4 हो गया न, तो 5 हेक्टो मीटर है 4 इधर से इधर आ रहे हैं, तो क्या है, मल्टिप्लाई, तो 1 के साथ 4, 0 1, 2, 3, 4, 4, 0 हो गए, तो 5 के साथ कितना आ जाएगा, 1, 2, 3, 4, इसको कहा लिख सकते हैं, 5 इंटिमेटर, 4, ये क्या आ जाएगा तुमारा, सेंटिमेटर, समझ जा रहा न, मुझे लग रहा है ऐसा कि आपको समझ में आ गया होगा, तो ये हम यूनिट का चेंजमेंट इस तरीके से करते हैं, ठीक है न, तो मीटर को अगर सेंटिमेटर में बदलना है, या सेंटिमेटर को मीटर बदलना है, उसके बादे मी देख लेते हैं, मालो कि आपको दिया है, 10 सेंटिमेटर, और सो कहा ले जाना है, मीटर में, तो देखिए, सेंटिमेटर क किवल लास्ट का ही तो चेंजमेंट है, सेंटिमेटर किसमें बतलना, मीटर में, एक, दो, एक, दो, यानि कि इधर सीधार आने पर क्या होगा, डिवीजन, तो इसमें हंडेट का क्या हो जाएगा, डिवीजन, तो कितना आ जाएगा, वन अपॉन टेन, कितना, मीटर, या, 0.1 मीटर, ऐसा मुझे लग रहा है कि आप ये, समझ गए होंगे, तो यहाँ पर मीने मीटर, हमने यूनिट का कनवर्जन देखा, और यूनिट का कनवर्जन से सम्बंदित, अब इससे सवाल जो भी आएगे, हम उसको चेंज कर सकते हैं, आपको रटना नहीं है, कि एक किलोमेटर में ये होता है, एक सेंटिमेटर में ये होता है, वो होता है, क्योंकि वो यह आपको यादी नहीं होना है, तो आप छोटी सी ये लाइन याद रखिए, और किवन ये याद रखिए कि किधर से किधर जाने पर हम division करेंगे और किधर से किधर जाने पर multiply करेंगे तो आसा करता हूँ कि आपको वीडियो हमारा अच्छा लगा होगा तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो हमारी मेहनत को थोड़ा सा सराइए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को जदा जदा प्लेटफरम पर सेयर कीजिए और मैं आपके सामने अब साइन्स की क्लास लेन लाने जा रहा हूँ क्योंकि आरावी का जो एकजाम होने जा रहा है वो एंटि-पी-सी का हो या गृृप-डी का हो उसमें science एक big portion बनके आ रहा है तो science से सम्मंदि जितने भी question होंगे मैं आप उनको वीडियो के सामने आपके सामने प्रस्तुत करूँगा तो अगर आप वीडियो को पुरा देखा है तो उसके लिए धन्यवाद चैनल को जदा जदा लाइक कीजिए जदा जदा सब्सक्राइब कीजिए और जदा जदा सेल कीजिए धन्यवाद